नमस्कार दोस्तों, परिस्थितियों को कभी दोष मत देना। कुछ करने की मन में ठाह होनी चाहिए। सिर्फ परिस्थितियों को दोष देने से कुछ मिलने वाला नहीं है। एक हिम्मत, एक लगन होनी चाहिए उन परिस्थितियों को बदलने की। जैसा आप सोचेंगे वैसा ही होता चला जाएगा। ये मन के विचार आपको ऐसी परिस्थितियों को बदलने की हिम्मत रखते हैं। बस आपको अच्छी सोच रखनी है, उसके हिसाब से मेहनत करनी है। एक समय की बात है, एक व्यक्ति रेगिस्तान में फंस गया और वो अपने मन ही मन में बोल रहा था कि कितनी सुंदर अच्छी जगह है, काश यहाँ पर पानी होता, छोटे छोटे हरे हरे पेड़ उगे होते, सारे वातावरण में हरियाली होती तो दूर तक कितना सुहावना लगता, लोग इधर घूमने आते और कितना आनंद लेते। मतलब उस जगह को, उस परिस्थिति को ब्लेम कर रहा था कि यहाँ ऐसा होता तो वैसे होता, वैसे होता तो ऐसे होता। ऊपर वाला सारी बातें सुन रहा था। उस व्यक्ति को थोड़ी दूर जाकर एक कुआं मिला। कुआं पानी से लबालब भरा हुआ था। उस कुएं को देखकर आदमी की खुशी का ठिकाना न रहा। वो विचार विमर्श करने लगा, इधर उधर देखने लगा और सोचने लगा कि काश इस जगह एक बाल्टी और रस्सी होती। तभी एक उड़ती हुई पर्ची उसके पास आई। पर्ची पर लिखा हुआ था कि तुमने कहा था कि यहाँ पानी का कोई स्रोत नहीं है, पानी होता तो ऐसा होता, पानी होता ऐसा होता। अब परिस्थिति तुम्हारे हक में है, तुम चाहो तो यहाँ पौधे लगा सकते हो। लेकिन वो आदमी चला गया। दोस्तों, ये कहानी हमें सिखाती है कि परिस्थिति को दोष देना नहीं चाहिए। अगर आप परिस्थिति को दोष देते हो तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। परिस्थिति बदल सकती है। परिस्थिति बदलने का मादा आपके हाथ में है। इस दुनिया में भी ऐसे ही होता है। लोग परिस्थिति को दोष देना जानते हैं, वो परिस्थिति बदलने का विश्वास नहीं रखते, सिर्फ ब्लेम देना जानते हैं, सिर्फ उस पर कटाक्ष करना जानते हैं। अगर आपको उपयुक्त साधन मिल जाए तो आपको अपना 100% योगदान जरूर देना चाहिए। दोस्तों, कहानी हमें सिखाती है कि कुछ करने की मन में ठाह होनी चाहिए। सिर्फ परिस्थितियों को दोष देने से कुछ मिलने वाला नहीं है। एक हिम्मत, एक लगन होनी चाहिए उन परिस्थितियों को बदलने की। जैसा आप सोचेंगे वैसा ही होता चला जाएगा। ये मन के विचार आपको ऐसी परिस्थितियों को बदलने की हिम्मत रखते हैं। बस आपको अच्छी सोच रखनी है, उसके हिसाब से मेहनत करनी है। दोस्तों, मैंने आपको मोटिवेट करने की कोशिश की है। अब ये आपकी ड्यूटी बनती है, आप इससे मोटिवेट होकर कम से कम 2 लोगों को मोटिवेट जरूर करें। परिस्थितियां हम सबके सामने एक जैसी होती हैं, लेकिन उनसे निकलने की हिम्मत कुछ ही लोग कर पाते हैं और मैं चाहता हूं कि आप भी उसमें से एक हो। अपना बहुत ध्यान रखें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, खुश रहें। धन्यवाद।